तो कैसे हैं आप सभी लोग एक बार फिर से वलकम आपका मेरे यूटूब चैनल इस्टडी भी थी होगे इसमें आज से आप लोग का उत्राखन इंडिविज्वल टॉपिक का पहला वीडियो आएगा अब इसके बाद इसका जो दूसरा वीडियो आएगा वो नेक्स्ट वीक आएगा हम लोग यहां से उत्राखन इंडिविज्वल टॉपिक की सुरुवात करेंगे और यह एक अच्छी खासी सीरीज रहेगी कम से कम इसमें 25 वीडियो आएगे और आपके लिए बहुत महत्तवण होगे और उसी के साथ हमारा उत्राखन का सेशन कम्प्लेट हो जाएगा ठीक है तो टाइम जादा थोड़ा सा लेंदी वीडियो हो सकती इसलिए मैं इसको सुरुवात करता हूँ आप लोग हेडिंग डाल लीजे उत्राखन में परिवहन तंत्र अब इसी के अंदर में आपको यहां के जो नैशनल हाईवे है जो अपडेट वाल है वो भी समझा दूँगा तो आपने heading डालने है उत्राखन का परिवहन तंत्र है अब बताइए परिवहन तंत्र के अंदर किसी भी राज्य हो राश्टर हो या अंतराश्टर इस तर पर कोई भी देश हो क्या-क्या एक प्रकार के उसका परिवहन के source हो सकते हैं यानि कैसे वो परिवहन तंत्र को आगे सकते हैं या उसके पास किसी हो सकता है हवाई यात्रा हो सकती है या उसकी पास जल मार्ग हो सकता है जल मार्ग बताइए इसके अलावा कोई परिवहन तंत्र तो है नहीं गया तो सड़क या रेलवे या हवाई या जल मार्ग हमारे स्टेट की जहां तक बात है उसमें सरवा आवा जो railway है, railway भी बहुत जादा important होता है, उत्राखंट राज्य में जहां तक railway की बात है, आप देखना है, 6 जिले ऐसे हैं, जहां पर rail path है, तो question आप से पूछता है, कि उत्राखंट के कितने जिलू में आपको rail path देखने को मिलेगी, आप बता देना, 6 जिलू में rail path लिख है गभी कि कि किस जिले में उत्राखंट के आपको railway नहीं देखने को मिलती है, तो वहां पर ध्यान दखना, तो कौन कौन से में खुदी बताइए, जो plane से के जिले होंगे, तो सीधे सीधे वो दाम तो लिखना है, आपको जैसे, एक देहरादून लिख लिजिए आप, पहल क्या लिखना, आपको देहरादून लिखने है, दूसरा कहां लिखोगे, आप हरिद्वार, हरिद्वार में भी क्या है, railway पात है, तीसरा क्या लिखोगे, मेदनी जिला, यूस नगार, यानि उधम से नगार लिख लिजिए, उधम से नगार लिख लिजिए, चौथा कहां लिखोगे उसी के बघल में चमपाव और चमपाओत मेंberg टनकपूरपी के आसपास railway है ठीक है और फांच मा लिख लिखे न्यनिताल , न्यनिताल के ब्रैकेट में लिख लिखे काट गोनाम और हैं हलदvaनी न्यनिताल और अंतिम लिख लिखे या पौडी गडवाल, क्या लिखोगे, पौडी गडवाल, पौडी गडवाल के ब्रैकेट में कोट द्वार, ये अपने आप में जो है कोट द्वार हो गया, यानि पौडी गडवाल में, नैनी ताल में, कौन-कौन से हलद्वानी और काट गोदाम, चमपावत में, टनक पू लिख देना सबसे कम पॉड़ी गड़वाल के साथ क्या लिखोगे सबसे कम रेलपत लिखोगे जबकि हरीद्वार के साथ रेलपत क्या लिखोगे सबसे ज्यादा रेलपत लिखोगे सरवाधिक रेलपत सबसे ज्यादा ठीक है ये सबसे ज्यादा रेलपत हरीद्वार में बत बागेस्वर की है जिसको भारे सरकार के द्वारा सन दोहजार बार में राष्ट्री परियोजना घोशित किया गया था नहीं राष्ट्री के तहत दिया गया था इसका क्या मतलब होता है कि उसका जो खर्च होगा वो कौन उठाएगी केंद्र सरकार तो अगला लिखने जिए पॉइंट तनकपूर बागेस्वर रेल्वे लाइन को टनकपूर बागेस्वर रेल्वे लाइन को 2011 में राष्ट्री परियोजना घोशित किया गया इसका क्या मतलब है कि सीदी सीदी बात है इसका जो खर्च होगा वो कौन उठाएगी केंदर सरकार उठाएगी तो पॉइंट पूरा लिखना टनकपूर बागेश्वर परियोजना को होजार बार में आपका क्या खुश्ट Idaho राश्टि परियोजना खुश्ट कि आपने पूरा इसमें का लिखना एक पॉइंट लिखना है इसके अलावा देखिए कुछ यहां पे क्या हुशता है हवाई हवाई का तो आपको पता है बाई एर है उसमें आपसे क्या कोशन बुशता है कहां कहां पे उत्राखन में क्या है हवाई पट्टियां है तो आपको हवाई पट्टिया आप लोग इसको note कर लिजे, मैं erase करता हूँ, क्योंकि इसी वीडियो में आपको National Highway में पढ़ाऊंगा, उत्राखण में जो हैं, तो आप लोग इसको क्या कर लिजे, जल्द से note कर लिजे, या screenshot लिजे, हम आगे बढ़ते हैं, देखें, हवाई आत्राखा जहां तक सवाल है, उत्राखण में जो हवाई आपके पूछे जाते हैं, उसको हवाई पट्टियां कहां पे हैं, वो देखना, देखें, यहां कहां कहां है, एक तो है Jolly Grant, यह कहां पढ़ता है, देहरादून में, Jolly Grant, यह question ऐसी ही पूछता है, ठीक है, यह कहां है, दून में, देहरादून जिले में, दूसरा लिख लिजिए, पंत नगर, अब यह सारे नामों से आप वाकिप हैं, इनको आपने मैप में अच्छे सी सीख है, यह कहां पढ़ेगा, यूएस नगर में, तीसरा कहां लिखेंगे आप, पिथोरागर में, नैनी सेनी, नैनी सेनी, यह कहां पढ़ेगा, पिथोरागर में, ठीक है, यह पढ़ेगा आपका, पिथोरागर में, और इसके अलावा कौंछा दिखोगे, आप एक गोचर लिख लिजे, गोचर कहां पढ़ेगा, चमोली में, गोचर हुआई कहां पढ़ेगा, चमोली में, और एक अंतिम लि उत्तर कासी अब आपसे यहां से क्या क्वेशन पूछता है कि कहां रेलवे आपको यह कहां हवाई मतलब पट्टी देखने को मिलती है नहीं मिलती है जॉली गरांडी मैचिंग में भी आता है देहादून पंत नगर जो है युएस नगर में पड़ता है नैनी सैनी जो पड़ खकी तो इतनी यहाँ पर फैसलीटी नहीं है किया यहाँ पर कोई जल मार्य बगयरा वाली जीजर आपको देखने को में देखे तो जल मार्य को आप रहने दीजिए ठीक है जल मार्य नहीं है रेलवे वाली जहां तक बात थी रेलवे क्या होता है एक बहुत दोपोण योग बता जाता है तो अगला point यहां पर आप लिखोगे देहरादून railway station की स्थाबना ये question कभी कभी पूछे जा सकते हैं आपके ठीके जो देहरादून railway station है देहरादून railway station railway station ये कब बना था ये बना था आपका sun 1900 में और लिख लिजे इसके ब्रैकेट में उत्तर भारत में उत्तर भारत में मतलब उत्तर भारत में लिख लिजे ये उत्तर भारत की जगा उत्तराखंड में लिख लिजे आप क्या लिखोगे उत्तर भारत की जगा उत्तराखंड में लिख लिजे अंतिम रेलवे स्टेशन जिसको बनाए गया था यह कब बना था सन उनिस्व में यह देहरादू रेलवे स्टेशन और यह अपने आपके बहुत ज्यादा क्या है passer adolescents क्या होता है एक परकार का यह मान के चले कि एंतलास्टी गौणवत्ता कुछ मतलब उसकी गुणवत्ता होगी उसके according को परमान पत्र दिया जाता है इसको कब दिया गया था आपने आप में सन 2003 में दिया गया था तो railway station हवाई और जलमार्ग का हमने ज़्यादा नहीं देखना है तो खाली एक प्रकार का introduction था आप लोग के लिए कि हाँ आपका ये भी उतराखन में द सड़क परिवहन ठीक है सड़क परिवहन तंत्र यहां पर क्या है उतराखन में कुछ ऐसी चीजे हैं जो इसको regulate करते हैं कुछ मात्रा में कुमाऊ on motor sonners union चलाता है कुछ मात्रा में जी एमो यू चलाते है नहीं गडवाल motor sonners union चलाता है आपने देखा भी होगा कुमाओं वगेरा में जो KMOU की बैसा कहते हैं आप गड़वाल में GMOU की बैसा कहते हैं वो अधिकतर क्या करते हैं सड़क परियों ने बसों का संचालन उनके द्वारा किया जाता है एक परकार की कमपनी है जो बसों को चलाने का कारी करती है इसके अलावा कुछ मात्रा में ज चलाता है वो कौन चलाता है एक तो सड़क परिवहन निगम चलाता है कुछ कुमाओं मंदल विकास निगम की बहुत कम मात्रम है यनि बहुत कम मात्रम क्या चलता है एक तो सड़क परिवहन निगम चलाता है ठीक है थोड़ा बहुत क्या चलाता है इसको गड़वाल मंदल विकास निगम, इनके द्वारा जो गाड़ियां चलाई जाती हैं, बहुत कम मात्रा में चलाई जाती हैं, यह आपका इंपोटेंट भी नहीं है, आप लोगों ने यह नोट किया होगा, कुछ मात्रा में सड़क परिवन निगम के द्वारा, कुछ गड़वाल मंदल विकास न दूसरा, KMOU, कुमाउं मोटर्स ओनर्स यूनियन, ठीक है, पूरा यह लिखो गया आप, GMOU और KMOU के द्वारा यहाँ पर अधिकास्त क्या होता है, बसों का या गाड़ियों का संचालन किया जाता है, इसका पूरा नाम लिखो गया, आप गड़वाल मोटर्स ओनर्स यून कोड़वार पॉड़ी में, और जो आपका KMOU है, कुमाउं मंडल, कुमाउं मोटर्स ओनर्स ओनर्स यूनियन, यह 1939 में हो बना था, और इसका कहा है, काड़ गोदाम में, ठीक है, इसका कहा है, देखने को आपको मिलेगा, अब देखिए, यह अधिकास्त बस चुका है, अधिकास्त संचालन इनके द्वारा किया जाता है, यह तो नॉर्मल सी चीज है, यह सभी को आता है, अधिकास्त संचालन इनके द्वारा किया जाता है, कुछ मात्रा में इनके द्वारा, अब देखिए, हमने पढ़ना है, नैशनल हाईवे, हम कैसे कैटेगिराइज करेंग गें, मिल के पत्तर में इतना किलो मीटर यह वो हरा कलर किसивать है आपको ऐसे बता रहा हुँ ओ यानि जो हरा कलर जहां लगाओगा जिस मिल के पत्तर में उसका यह मतलब वो राज्य सरकार के अंदर है यलो अगर आपको दिखता है, पीला कलर किसिस cham करता है, आप यलो कलर है वो आपका देखने को मिलता है पीला कलर फिक है पीला किसके अंदर देखने को मिलता है नैस्टल हाइवे के अंदर नैस्टल हाइवे के अंदर नैस्टल हाइवे तो औरेंज कलर लिख लिए आप औरेंज कलर लिखोगे किसके अंदर प्रधान मंत्री ग्रामीन सडक योजना यानि प्रधान मंत्री ग्रामीन सडक योजना के अंदर दिखेगा औरेंज कलर की जहां मील के पत्थर दिखते हैं और एक अंतिम आता है आपका काला मतलब या नी जिले के अंदर आती है ठीक है ब्लेक है यानि काला अब लिग नीला जो कलर होगा वो सीधे-सीधे बात है जिले के अंदर आता है यह तो एक बेसिक इंट्रोडेक्शन था अब मोस्ट इंपोर्टेंट हेडिंग डाल लिजे उत्राखंड में अवस्तित नेशनल हाइवे हेडिंग डालनी है उत्राखंड में नेशनल हाइवे और मैंने आप लोगों के लिए एक मैप बना दिया है इसको जल्दबाजी बिलकुल मत करना जैसा समझाओंगा वह एंसे चलना इसको तेज करने की कोशिज मत करना वहीं के वहीं बेहोस हो जाओगे जिस हाइवे पर चल करने थे नौ त्यान से सुनना राजजी निर्मान के समय उत्राखंड में हाइवे पुछेगा तो नौ थे वर्तमान में 2018 का लास्ट अपडेट है कहां पर भारत सरकार का जो राश्ट्री राजमार के वह मतला अथारिटी है वह जो देखती है नेशनल हाइवे को उसकी साइ कितने 18 हो सकता है कि इनकी आपसे लेंथ पूझते कोई भर असा नहीं उत्राखंड के एक्जाम पर तो इनकी टोटल जो लंबाई है इसको लिख लिए 29593 किलोमेटर के तालिक होगे 29593 किलोमेटर टोटल लंबाई लिख लिए 29593 किलोमेटर इसकी क्या थी टोटल नहीं लिख लिख लिए वर्तमान में उत्राखंड का सबसे लंबा नेशनल हाईवे है नहीं नहीं नमबर 7 है हो सकता है कि इसकी लेंथ पूझती यह है लगबा 402.6 किलोमेटर नहीं के ब्रेकेट में लिख देना 402.6 किलोमेटर यह सबसे जादर लंबा है और सबसे छोट नेशनल हाईवे लिखना नेच थीन-साथ यह छोड़ दिए कहा से कहा जाता अब ही बताता हूं तो क्या क्या वैक्ति लिखने है राज जिरिमान के समय नोनेशनल हाईवे वर्तमान में अठा रहे हो सकता है एक दो मर्ज कर दिये हूं यह 30 लॉंबर 20 लॉंबर 2018 का है लास्ट अप्डेट उसके अलावा अगर आपको फ्यूचर में अप्डेट मिलता है आपकी किताबू में अप्डेट है उसको आप अप्डेट कर सकते हैं और जो सबसे लंबा एनेश है नेश सेवन लिख लीजिए जिसकी लंबाई है चारसद दो दसनो छे कि सबसे छोटा एनेश उत्राखन में नेश 300 साथ है इसके बाद जो बांकी फैक्ट आते मैं आपको बताता हूँ ठीक है देखिए कैसे शुरू करना है इसको बनाना मैं साइड में खड़े हो जाता हूँ देखिए आपको यहां से इस पॉइंट से एक लाइन ड्रॉ करनी पह इस पर मैंने मार कर दिया है अभी इस लाइन को सबसे पहले आप लोग ड्रॉ कर दीजे यह वाली लाइन ठीक है यह इतना ही पड़ाओंगा जितना एक्जाम की दिश्टे से इंपोर्टन है सारा कुछ नहीं आता इसमें से यह लाइन आपको ड्रॉ करनी है और इसी को कुछता है नहीं सेवन कहां से कहां जाता है आप बता देना हिमांचल परदेश के पास से सुरू होता है ठीक है वहां से देहरादून यह रिषी केस होते हुए हिमांचल परदेश के पास से यहां से आएगा देहरादून जिले में यहां से रिषी केस रिषी केस से आगे ज करेंगे जहां आपने रुद्रपरियाग लिखा है यहां से डाल दीजिए एक नेशनल हाईवे एनेश एक सो साथ जो की कहां जाता है गुप्तकासी वगरा की ओर जाता है केदानाथ तक तो पुरी रोड नहीं जाती यानि केदानाथ अगर आपको जाना होगा इसी एनेश से जाओगे तो यहां पर रुद्रपरियाग लिखन के बाद एनेश एक सो साथ लिख लिजिए और उपर केदानाथ लिखना है यहां क्या गुप्तकासी वगरा जो भी है आपनों मैप अच्छी तरह से आपको मैंने जिला सीरी इसी लिए पढ़ाई है ताकि आपके यह इसी यह कैसे दिखा दोगे बताओ इस टाइप का डाइग्राम यह आपका पॉसिबल नहीं है यहां तक का जो पोर्शन है नीचे अगर आपको नहीं दिख रहोगा मैं आपको उसको दिखा दूंगा ठीक है तो रुद्रपरियाग यहां के दान ना दिखना है अब इससे पहले क क्या करोगे इधा शिरी नगर लिखोगे का हा रुद्रपरियाग से जस पहले शिरी नगर शिरी नगर में आपको एक एनेच मिलाने है इस पोर्शन से यह वाली लाइन ड्रो करो इसको ड्रो और यहां लिखो कोड़ दौर्डत दौर्ड यहां पे लिखो पॉइंट मौई यानि कोटद्वार, पॉड़ी और सिरिनगर वाला जो NH है उसका नाम रिखना NH 534, 5134, कोई इंपोटेंट नहीं है, जो इंपोटेंट में बता दूँगा, एक NH7 याद रखना है, आपको NH107 याद रखना है, अभी तक दो ही NH याद रखना है, एक NH107, एक रखना है NH7, जो NH पूरा है, दूसरा आपने डालना है इधर से, कोटद्वार से, इस प्रकार से डालना है, इधर डालके यहाँ पे पॉड़ी पे डैस करना है, और यहाँ से सिरिनगर कर देना है, तो यह NH534 है, ठीक है, अब इसी पॉड़ी पे, आप यहाँ से एक लाइन ड्रॉकर होगे, इस वाले पॉर्चन से, जो की पॉड़ी के पीछे-पीछे कहा निकलता है, रामनगर, धुमा, धुमा, धली से यहाँ से निकलता है, यह जो पॉर्चन है, यहाँ से आप इसको सीधे कहां करोगे, कासिपूर पे मिला दोगे, उसको लिखोगे NH309, यानि अगर आप जस्प तो आपका अभी तक क्या बन गया होगा, यह लाइन ड्रौ कर लिये होगी आपने, यह केदानात वाली कल लिए होगी, और उसके अलावा आपने सिरीनगर वाली कोट द्वार लिखोगे, पोड़ी और कासिपूर, उसके बाद देखे, यह अगर आपको बोड में नहीं तो मैं इसको थोड़ा सा उपर कर देता हूँ, ठीक है, यह वाली लाइन में थोड़ा सा इसको उपर कर दूँँगा, इसको लिखना है आपने NH9, यह है देखिए, जो NH9 है यह, यह है, इतना मैंने उपर कर दिया, इसको यह देखिए, यह रहा आपका NH9, ठीक है, यह करना है तो जस्पूर के बगल में कासिपूर कासिपूर के बगल में रुदरुपूर रुदर्पूर पे point कर देना और रुदरुपूर के बगल में किछा सितारगं जो होते हुए इस LINE को आते हुए NS9 और यहाँ पर पिथादागर से कुछूर NS9 ओगला ओगला जाती है, असकोट ओगला यहां को कर देना NS9 नहीं, पूरा NS9 है, जड़ में जो दिखा रखा है, अगर आपको नहीं दिख रहा है, तो ऐसा कर देना है, इस परकार से बना देना है, यहां से नीचे नहीं दिख रहा है, तो यहां ऐसा कर देना, यहां यहां पर रुदरपूर लिख देना फिर किछा होते हुए फिर कुछ नहीं है वाप एंसे गरना आपको तो उसके लिए आपने जो एनेज का नाम लिखना है उस एनेज का नाम है एनेज 9 तो एनेज 9 आपका यह है पूरा पिथारागड वाला जो एनेज है यह कासिपूर और जो जाता है रुदरपूर किछा सितार गंज पिथारागड वागते हुए नेज 9 जाता है ठीक है अब नेज 9 जैसी पिथारागड पहुंचोगे पिथारागड से तो आगे को गया नेज 9 वो इधर जब बागेश्वर की हो रहा होगे आपने आगे को बढ़ाना इसको 309 का आप ए कर देना है जो कि यहां बागेश्वर जाएगा सब नाम नी लिखने आपको बस इतना ही करना है ठीक है यहां बागेश्वर जाएगा बागेश्वर के बाद आपको यह वाला जो पोर्शन है यहां ताकुला हो गया ताकुला के बाद आप आप आगया हो गया यहां पर ताकुला लिख लीजे, सब जिला में अपमें बनता हैं, ठीकें, ताकुला गर्द अल्मोडा, यहाँ पर आपने क्या दिखाना है, अल्मोडा दिखाना है, अल्मोडा जहां दिखाया है, इससे आप फिर नीचे को आएंगे, अल्मोडा से नीचे को NH 109 आ जाएगा, और 10 109 कहां से शुरू होगा, वो रुद्रपूर से होगा, यह रुद्रपूर से आपने क्या लिखा, NH 109 लिख लिजे, इसको, रुद्रपूर हल्द्वानी होते हुए, नैनिताल, भवाली होते हुए, अल्मोडा जो जाएगा, यह जाएगा NH 109, यह जाएगा NH 109, यह टुर्पूर वाला highway है ये वाला, ये है highway 309, NN309 लिखा है, ये सिर्फोव रुद्रपूर तर जाएगा, रुद्रपूर से जो line कटी हलदवानी को उसके लिए NN109 होजाएगा, और रुद्रपूर से आगे NN9 होगा, जब अपने पिफ़ऒरागर के लिए NN2 होगा, जब ये रुद्वपुर से पहले जो ये पट्टी पड़ी है लास्ट की इसको दिखाना है 309 और ये आप लोगोंने दिखा लिया होगा ये भी अपने आप में गोंच है 309 है ठीक है ये पूरा गया है 309 है तो देखिए जब आप अलमोडा पहुंचे उस रोड से होते वे परियाग इस परकार से आप लोगोंने दिखना है और कर्ण परियाग के पास ही NH7 से मिल जाता है यहां पर क्या लिखो गया कर्ण परियाग के बाद किसमे मिल जाएगा NH7 से मिल जाएगा तो ये पूरा का पूरा NH 109 है ये वाला 109 आपका कहां से जा रहा है अलमोडा से आपका सीधे NH7 से तो ये वाला पूरा पूर्सन मैंने आपको कबर करा दिया है अब आता है इससे उपर देखो NH7 जब ये देहरादून के अंदर आता है तो यहां से एक डाल दीजे जहां आपने हरबटपूर नाम सुना होगा देहरादून में पढ़ता है कालसी चकराता वाला जो रूट है उसको बोलते है NH507 ये वाला कालसी यहां लिख लिजे हरबटपूर सबसे पहले हरबटपूर लिख लिख लिजे इधर इसके बाद विकास नगर इसके बाद कालसी इसके बाद ये आगे जाके बढ़कोट पे जाके 134 से मिल जाएगा यानि यहां से ये खंगोत्रि के नीचे आप लोगं को पता है कुछा बढ़कोर्ट है घंगोत्रि से आप उत्तर्गाशी की वर ay醉ट आञे। उत्तर्गाशी का मैप देखना वो फिर इसके बार राता है है तो नच 14 यहां से नीचे सीद Eigen रिशी केस में मिल जाता है NS34 यहां किसे मिल जाएगा NS34 अब देखे यह उपर का लगभग आपका सारा क्या हो गया National Highway वाला portion cover हो गया अब आता है आपका यह वाला देखे हरीद्वार वाला जो है यह इसको है 344 यह 344 नमर का NSF कुछ important नहीं है यह 344 लिख लिजिए इसके बास जो यहां पर लिखना आपको हरीद्वार और यह सीधे कहां मिल जाता है NS7 से मिल जाता है और एक छोटा सा NSF 307 यह सबसे छोटा है वो कहां है इस portion पे कहां से किसको जोड़ता है कुछ नहीं पूझेगा आप बताए कहां किसको जोड़ेगा है यह देरादून के आसपास मिल रहा है option खुदी आपको समाझा जाएगे यह देरादून के आसपास मिल रहा है यह कहीं UP वगरा के इलाके से ऐसे आ रहा है NS307 आपको इतना देखने की जरुबत नहीं है दो छोटे-छोटे जो NS344 में इक रुडिकी से आ जाता है य एक मंगलोर से आ जाता है NS34 यह है यह इस परकास से न God 34 गो है यह देराद रहा है आपसे किस से रुडिकी वगे मंगलोर हरिद्वार से मिल जाता है यहाँ मंगलोर है यहां रूड़की है तो आपका नेशनल हाईवी का जो पोर्शन है इतना ही आपको ध्यान रखना आपके पेपर में तो बहुत सीमिस्टी चीज़ पूछता हो वो क्या पूछता है के दाननाथ के लिए कौन्छा पकड़ोगे कि यादखना नहीं जादा नहीं जाक रखने गंगोत्री के लिए कौन्छा जाता है थाटीफूर उसमें 108 करो 134 कितना हो गया यमनोत्री के लिए तो यमनोत्री के लिए और एक छोटा हाईवी एनेश 707 भी है उत्राखन में ये भी आपको पूछेगा नहीं कुछ ज्यान नहीं रखना है बाकि आपको देखो पौड़ पौड़ी वगरा वाला ये नेश 534 आपको पता चल गया रामनगर होते हुए अगर आप यहां पर धूमा कोट और उसके अलावाद थली सैन वगरा जाएंगे तो नेश 309 आपको यहां देखने को मिलेगा ये नेश 309 हो गया काशिपूर जसपूर वाला है पूरा 309 है और उसके बाद आप जैसी अलमोडा पहुंचे अलमोडा से एक चला गया 109 वाला जो कि रानिखेद लिखीजे यहां आपको द्वारहार लिखना है यहां चौकुटिया लिखना है यहां पर गैरसान लिखना है यहां कर्ण परियाग लिख देना है यह वाला यह पोर्शन और अलमोडा से पहले हो कौन सा मिल रहा है जो कि रुद्रपूर से आ रहा है रुद्रपूर हलवानी होते हुए आपका इससे मिल रहा है और यह वाला आपका कौन सा है यह इतना ही तो आपका नेशनल हाईवे है कौन सा इतना परिशान होते रहते हो 507 वाला यह है इसके अगर टनकपुर वाला पुष्ट है तो NS9 जी होगा, अब आपको उत्राखंड का मैप जिला श्री याद होगा, तो आप गैस करके भी क्या कर लेंगे, सारा का सारा बना लेंगे, अब आप क्या काम करोगे, ध्यान से सुनो, आप लोग को क्या काम करना है, नेट में, गूगल में एक सर्च मानना, सबी लोग ध्यान देना, क्या लिखोगे, रोड मैप उत्राखंड, रोड मैप उत्राखंड, तो वो रोड मैप उत्राखंड करोगे, तो उसमें जो उपर मा आताना, आल, वीडियो, या इमेज वाला, तो आपको इमेज वाले सेक्शन में क्लिक करना ह इमेज वाले सुख को डाउनलोड कर लेना, डाउनलोड करोगे तो आपका ये NS वाला पूरा पोर्शन मिल जाएगा, exam के लिए इतना काफी है, ठीक है, पूरा screenshot ले लिजे, अपनी तरीके से एक बार कोशिश करना, आपका काम बन जाएगा, इसका आप लोग क्या ले लेंगे screenshot ले लेंगे और Google Maps को डाउनलोड कर लेंगे, देखेजे, ठीक है, ये था आज का आपका पहला सेशन, जिसका नाम था, उत्राखंड individual topic स्रीज का पहला topic, इसके बाद next week आपका अगला topic आएगा, एक ही topic उत्राखंड का आएगा, और हम लोग 5 अपरेल से देखते हैं, अब वर्ल्ड ही इतिहास के साथ, फिर मिलता आपके साथ, थ्यान रखे, थेंक्यों